इस वीडियो में हम बताने वाले हैं दोस्तों, जब हम अपने क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड को कहीं ऑनलाइन तरीके से ऐड करते हैं तो वहाँ पर हमसे पूछा जाता है एम एम वाई वाई डालने को, यानी कि अपने कार्ड का एम एम वाई वाई आपको वहाँ पर डालने को बोला जाता है। तब हम सोचते हैं हमारे कार्ड पर एक कहाँ लिखा हुआ है और ये क्या है। तो इस वीडियो में आपको फुल एक्सप्लेनेशन दूंगा एम एम वाई वाई जो आता है वहाँ पर हमें क्या डालना चाहिए और वो क्या होता है। तो वीडियो को कम्प्लीटली देखिए और वीडियो अच्छी लगने पर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पर मेरे सामने एक है डम्मी डेबिट कार्ड है एग्जांपल के लिए। तो यहाँ पर इसका एम एम वाई वाई क्या है और कहाँ पर है। तो सबसे पहले एम एम वाई वाई क्या होता है, तो एम एम का मतलब है मंथ और वाई वाई का है वैलिड ईयर। तो एम एम मतलब मंथ हो गया और वाई वाई हो गया ईयर। तो यहाँ पर आपसे पूछ रहा है, ऊपर आपको लिखा हुआ देखने को मिलता है वैलिड फ्रॉम, तो मतलब आपसे पूछा जाता है जो आप अपने कार्ड यहाँ पर ऐड कर रहे हैं या फिर किया है, ऊपर जो नंबर डाला है उसका जो वैलिडिटी है वो कब तक है वो डालिए यहाँ पर। तो आपके कार्ड पर यहाँ पर आपको देखने को मिलता है वैलिड फॉर, तो ये रहा आपका M M Y Y number. तो एम एम का जो मतलब है वो है नाइन्थ, जो कि मंथ है यहाँ पर, और उसके आगे जो लिखा हुआ है 24 यानी कि ये हो गया ईयर। तो आपको वहाँ पर इस तरह के डालना है। आपके कार्ड पर अलग-अलग तरीके से ईयरली लिखा होता है और मंथ भी अलग-अलग होता है। तो आपको अपने कार्ड पर ऐसे देखना है कहाँ पर लिखा हुआ है। कभी कभार जो कार्ड होते हैं वहाँ पर वैलिड फ्रॉम ये नहीं लिखा आता, लेकिन ये हमेशा से ही हंड्रेड परसेंट सभी कार्ड के ऊपर लिखा आता है वैलिड थ्रू, मतलब कब तक वैलिड है आपका ये कार्ड वो आपको वहाँ पर डालना है। तो ये डालना होता है यहाँ पर जीरो नाइन यानी एम एम हो गया, और वाई वाई में हम साल डालेंगे जब हमारा साल है चौबीस। तो इस तरह से आप एम एम वाई वाई डाल सकते हैं जहाँ पर भी आप अपना कार्ड ऐड कर रहे हैं, और आपसे जहाँ पर भी ये पूछा जाता है कि आपका कार्ड कब तक वैलिड है, तो आप इस तरह से वहाँ पर फिलअप करेंगे, ऐड करेंगे, ताकि हमारा कार्ड उस जो भी पेमेंट वो है वहाँ पर ऐड किया जा सकेगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा।